यह है पोको की तरफ से brand new smartphone Poco F4। पिछले पंद्रह दिन से स्मार्टफोन को मैं हैवी यूज कर रहा हूँ, गेम वगैरह खेल लेता हूँ, मूवी वगैरह देख लेता हूँ, क्योंकि प्राइमरी फोन की तरह स्मार्टफोन को मैं यूज कर रहा हूँ। और आप सभी लोगों को तो पता है स्मार्टफोन के ऊपर मैंने वाटर टेस्ट किया था। हाल फिलहाल में फोन का हालत क्या है चलिए मैं आपको डिटेल में बताता हूँ, क्योंकि इस Poco F4 का असली सच मैं आपको बताता हूँ।
I just want to.
तो शुरुआत करते हैं स्मार्टफोन के बिल्ड क्वालिटी एंड डिजाइन से। स्मार्टफोन जो देखने में काफी खूबसूरत रहने वाला है, ऐसे भी स्मार्टफोन की फ्रंट साइड की तरफ और बैक साइड की तरफ रहने वाला है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन। स्मार्टफोन का जो फ्रेम है वो फ्लैट डिजाइन के साथ आता है, पतला, और ये जो स्मार्टफोन है थोड़ा सा हेवी होने वाला है। अगर मैं स्मार्टफोन को लॉन्ग टाइम के लिए एक हाथ में यूज करोगे तो थोड़ी सी तकलीफ वगैरह आता है। स्मार्टफोन के पीछे की तरफ है triple camera setup, LED flash है, उसी के साथ पोको का ब्रांडिंग भी देखने को मिल जाएगा। जब आप टेबल में रखोगे ये वाली दिक्कत तो आने वाला है। स्मार्टफोन के पीछे की तरफ ग्लास है, वो तो बड़ी बात है, लेकिन भाई यहाँ पर फिंगरप्रिंट का निशान वगैरह आ जाता है, लेकिन क्रैशेस जो है वो नहीं आता है। ये चीज मुझे अच्छा नहीं लगा है। जो स्मार्टफोन आता है साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ, एटलास स्मार्टफोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देना चाहिए था। साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर जो है वो इतना फास्ट नहीं है, आप यहाँ पर देख सकते हो भाई बहुत लेट में ओपन हो रहा है। इसका फिंगरप्रिंट सेंसर जो है बहुत ही लेट में काम कर रहा है, आप यहाँ पर देख सकते हो। लेकिन इसका जो फेस अनलॉक है वो थोड़ी सी फास्ट रहने वाला है फिंगरप्रिंट से। फ्रंट साइड की तरफ देखा जाए जो स्मार्टफोन आता है सेंटर पंच होल डिस्प्ले के साथ, डिस्प्ले का बेजल और नीचे जो चेन यहाँ पर छोटी रहने वाला है, और यहाँ पर सेल्फी कैमरे के आसपास में जो बेजल है वो ना के बराबर मिलने वाला है। इसके बाद बात किया जाए स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में। डिस्प्ले का साइज की तरफ देखा जाए जो स्मार्टफोन आता है 6.67 inch full HD plus AMOLED display के साथ आता है। यहाँ पर 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट रहने वाला है, यहाँ पर 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट नहीं देखने को मिलेगा, 60 हर्ट्ज और आप 120 हर्ट्ज में स्मार्टफोन को यूज कर सकते हो। 120 हर्ट्ज का जो रिफ्रेश रेट जो है वो स्मूथ रहने वाला है, यहाँ पर आप देख सकते हो स्क्रॉलिंग में कुछ भी दिक्कत नहीं है। ये जो स्मार्टफोन आता है 1300 निट्स पीक ब्राइटनेस के साथ। जब मैंने स्मार्टफोन को आउटडोर में यूज करता हूँ मुझे कुछ भी प्रॉब्लम नहीं मिला है। उसी के साथ डायरेक्ट सनलाइट में भी मुझे कुछ भी प्रॉब्लम नहीं मिला है। ब्राइटनेस जो है स्मार्टफोन के अंदर बहुत ही अच्छा देखने को मिल जाएगा। वाइड वन एल सपोर्ट के साथ आता है, आप ओटीटी प्लेटफॉर्म में फुल एचडी में कंटेंट वगैरह देख पाओगे। ऐसे में स्मार्टफोन में आप फोर के वीडियो को देख सकते हो। H D R ten plus का सपोर्ट रहने वाला है और डॉल्बी विजन को भी सपोर्ट करता है। यहाँ पर आप देख सकते हो जो वीडियो में क्वालिटी और जो डिटेलिंग दिखाई दे रहा है वो कितना खूबसूरत रहने वाला है, यहाँ पर आप देख सकते हो। जो कलर वगैरह कॉन्ट्रास्ट जो दिखाई दे रहा है वो बहुत ही अच्छा है। स्मार्टफोन में आप फुल व्यू डिस्प्ले का मजा ले सकते हो और आप स्मार्टफोन में किसी भी एंगल से वीडियो को वॉच कर सकते हो, क्योंकि स्मार्टफोन के अंदर जो डिस्प्ले मिलेगा वो लेकर एक यूजर से कुछ भी शिकायत नहीं आने वाला है। लेकिन जो शिकायत आने वाला है स्मार्टफोन की प्रोसेसर से, ये जो स्मार्टफोन आता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन की तरफ से 870 चिपसेट के साथ, जो कि ऑक्टा कोर चिपसेट है। इसका जो क्लॉक स्पीड रन करता है 3.2 गीगाहर्ट्ज में और ये जो चिपसेट बना हुआ है 7 नैनोमीटर पर। स्मार्टफोन में जो antutu स्कोर निकल कर आता है six lakh forty three thousand plus. अगर आप गेमर हो तो आपके लिए जो स्मार्टफोन है कैसा रहने वाला है। स्मार्टफोन में आप bgmi गेम को 60 एफपीएस में खेल पाओगे और 60 एफपीएस का जो परफॉर्मेंस मिलता है स्मार्टफोन में वो बहुत ही अच्छा मिलता है और स्टेबल भी रहता है। अगर आप स्मार्टफोन में bgmi गेम को मैक्स ग्राफिक्स सेटिंग में विथ स्क्रीन रिकॉर्डिंग में खेलना चाहते हो आप खेल सकते हो, बिना कोई दिक्कत के आप खेल पाओगे।
स्मार्टफोन में जो जायरो मिलता है उसको बहुत ही अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज किया है। जायरो भी स्मार्टफोन के अंदर मस्त देखने को मिल जाएगा। लेकिन जो मेजर प्रॉब्लम आने वाला है जो है हीटिंग में। अगर आप थोड़ा बहुत गेम खेलोगे स्मार्टफोन की मैक्स ग्राफिक्स सेटिंग में तो एक दो मैच खेलने के बाद ये जो स्मार्टफोन है लगभग 45 डिग्री के आसपास में हीट हो जाता है। हीटिंग का इशू स्मार्टफोन के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। अगर स्मार्टफोन का हीट 45 डिग्री से ज्यादा होता है तो फोन जो है ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाता है, क्योंकि जो एप्लीकेशन आप रन करोगे वो डिसेबल हो जाएगा, ऑफ हो जाएगा। इसके वजह से क्या होगा, फोन जो है और भी ज्यादा हीट नहीं होगा और आपका फोन जो है ब्लास्ट होने से बच सकता है। क्योंकि पिछले पोको की फोन में जितना सारा प्रॉब्लम देखने को मिल रहा था उसको बहुत ही अच्छी तरीके से पोको ने फिक्स्ड किया है। अगर मैं बात करूं रैम मैनेजमेंट के बारे में, मेरे पास जो वेरिएंट है six G B one twenty eight G वाला variant L P D D R five RAM के साथ आता है और जो स्टोरेज टाइप रहने वाला है यू एफ एस 3.1। और बेसिकली यहाँ पर वर्चुअल रैम का फीचर्स रहने वाला है। यहाँ पर आप up to two G B RAM को बढ़ा सकते हो और रैम का जो परफॉर्मेंस मिलता है वो मस्त मिलता है। लगभग 93% ऐप जो है यहाँ पर रैम में था, आप यहाँ पर देख सकते हो। रैम मैनेजमेंट लेकर इतना ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आने वाला है यूजर से। इसके बाद मैं बात करना चाहूंगा स्मार्टफोन की कैमरा के बारे में। ये जो स्मार्टफोन आता है पीछे की तरफ ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ, प्राइमरी जो सेंसर रहने वाला है 64 मेगापिक्सल, उसी के साथ 8 मेगापिक्सल अल्ट्रावाइड और 2 मेगापिक्सल जो है वो मैक्रो रहने वाला है। स्मार्टफोन के बैक कैमरा से आप 4K में 60 एफपीएस पर वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो और वीडियो में जो कलर, डिटेलिंग, उसी के साथ स्टेबलाइजेशन जो मिलता है वो मस्त निकल कर आता है। कुछ पिक्चर सैंपल मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हो। पिक्चर का जो क्वालिटी है वो बहुत ही अच्छा निकल कर आता है। यहाँ पर आप देख सकते हो जो कलर, डिटेलिंग, उसी के साथ जो सैचुरेशन दिखाई दे रहा है वो बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज करता है। स्मार्टफोन में आपको ब्यूटी मोड का फीचर्स देखने को मिल जाएगा और बहुत सारे फिल्टर्स रहने वाला है। अगर आपको ये दोनों फीचर्स अच्छा लगता है तो स्मार्टफोन के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। फोटो में जो डायनामिक रेंज दिखाई दे रहा है आप यहाँ पर देख सकते हो कितनी अच्छी तरीके से मैनेज करता है। इतना ज्यादा दिक्कत नहीं आने वाला है स्मार्टफोन की बैक कैमरा से, लेकिन जो दिक्कत आने वाला है स्मार्टफोन की सेल्फी कैमरा से। ये जो स्मार्टफोन आता है 20 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरे के साथ, स्मार्टफोन की सेल्फी कैमरा से आप फुल एचडी में 30 एफपीएस पर वीडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे। एटलास यहाँ पर 60 एफपीएस का फीचर्स देना चाहिए था। यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ सेल्फी कैमरा का सैंपल, यहाँ पर आप देख सकते हो जो क्वालिटी आ रहा है वो इतना अच्छा नहीं आ रहा है। यहाँ पर जो कलर वगैरह है वो उतने अच्छी तरीके से मैनेज नहीं करता है, यहाँ पर आप देख सकते हो। लेकिन जो ऑटो फोकस मिलता है वो मस्त निकल कर आता है। वीडियो में स्टेबलाइजेशन इतना अच्छा नहीं मिलता है स्मार्टफोन में। यहाँ पर आप देख सकते हो जो डायनामिक रेंज है उसको इतने अच्छी तरीके से मैनेज नहीं करता है। पोर्ट्रेट मोड की तरफ देखा जाए बैकग्राउंड को अच्छी तरीके से ब्लर कर लेता है और एज डिटेक्शन भी यहाँ पर आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाएगा। इसका जो सेल्फी कैमरा है प्राइस के हिसाब से इतना अच्छा नहीं रहने वाला है। अब मैं बात करना चाहूंगा स्मार्टफोन की अदर स्पेसिफिकेशन के बारे में। ये जो स्मार्टफोन आता है लेटेस्ट एंड्रॉइड 12 के साथ और यहाँ पर MIUI 13 रहने वाला है। MIUI 13 में आपको प्री इंस्टॉल ऐप और थोड़ी बहुत बग्स देखने को मिल जाएगा। जब आप स्मार्टफोन को सेटअप कर लोगे 3 से 4 दिनों के अंदर आपको एक अपडेट मिल जाएगा, ऑफिशियल अपडेट रहने वाला है जिसका साइज रहने वाला है तीन जीबी प्लस। ऐसे भी स्मार्टफोन में जो वाइब्रेशन मोटर मिलता है उसको बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज किया है।
हैप्टिक फीडबैक आपको मस्त देखने को मिल जाएगा। स्मार्टफोन में आप एसडी कार्ड को नहीं लगा सकते हो यार, एटलास यहाँ पर एसडी कार्ड लगाने का ऑप्शन देना चाहिए था। और स्मार्टफोन में 3.5 पॉइंट mm ऑडियो जैक नहीं है, इनबॉक्स एक एडेप्टर आता है जिसके जरिए आप बहुत ही आसानी से टाइप सी से आप 3.5 mm ऑडियो जैक को लगा सकते हो। Poco F4 जो स्मार्टफोन आता है 10 बैंड 5G के साथ और यहाँ पर 4G प्लस का सपोर्ट भी रहने वाला है। जो डाउनलोडिंग या अपलोडिंग जो स्पीड मिलता है वो बहुत ही फास्ट रहने वाला है स्मार्टफोन में। ये जो स्मार्टफोन आता है डुअल माइक के साथ, नॉइस को बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज कर लेता है। स्मार्टफोन में आईआर ब्लास्टर मिल जाएगा, स्मार्टफोन को आप रिमोट की तरह यूज कर सकते हो। स्मार्टफोन में जो सार लेवल रहने वाला है विद इन लिमिट रहने वाला है। जो स्मार्टफोन आता है गूगल डायलर के साथ, जब आप कॉल रिकॉर्डिंग को ऑन करोगे गूगल वाले आंटी जी बता देगा कॉल रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गया है। इसके बाद बात किया जाए स्मार्टफोन की स्पीकर के बारे में, जो स्मार्टफोन आता है डुअल स्टीरियो स्पीकर के साथ और यहाँ पर डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट भी रहने वाला है। एग्जाम्पल मैं आपको सुनाता हूँ। तो यहाँ पर वॉल्यूम को मैंने पूरी तरह ऑफ कर दिया। साउंड बहुत ज़्यादा लाउड रहने वाला है, इतना ज़्यादा दिक्कत नहीं आने वाला है साउंड से। लेकिन जब स्मार्टफोन में फुल वॉल्यूम से अगर आप म्यूजिक सुनोगे तो फोन जो है प्राइवेट करने वाला है। अब मैं बात करना चाहूंगा स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में। ये जो स्मार्टफोन आता है 4500 mAh बैटरी के साथ और इनबॉक्स आता है 67 वाट का एडेप्टर के साथ। जीरो परसेंट से हंड्रेड परसेंट तक फुल चार्ज करने के लिए जो स्मार्टफोन है टाइम लेता है 46 मिनट के आसपास में और चार्जिंग के टाइम में जो स्मार्टफोन है नॉर्मल सा हीट होता है 42 डिग्री के आसपास में। अगर मैं बात करता हूँ बैटरी बैकअप के बारे में, मैं दिन में एक बार चार्ज करता हूँ 120 हर्ट्ज को ऑन करके थोड़ा हेवी यूज करता हूँ, मेरा शाम तक तो आराम से निकल जाता है, उसके बाद चार्ज में लगाना पड़ता है। क्योंकि स्मार्टफोन में स्क्रीन ऑन टाइम जो बैटरी बैकअप है वो लगभग फाइव आवर्स प्लस मिल जाएगा। तो इसके बाद बात करते हैं स्मार्टफोन में मैंने वाटर टेस्ट किया था तो कुछ भी प्रॉब्लम वगैरह मिल रहा है कि नहीं। ऐसे भी जो स्मार्टफोन आता है I P fifty three rating के साथ, क्योंकि ये जो स्मार्टफोन है वाटर प्रूफ और डस्ट प्रूफ रहने वाला है। क्योंकि वाटर प्रूफ मतलब ये नहीं है आप फोन को पानी के अंदर एक घंटे से भी ज्यादा रख दो। ये जो फोन है एक मीटर पानी के अंदर लगभग टेन मिनट तक तो रह जाएगा। अगर आपका फोन में कभी पानी का बूंद क्योंकि बारिश का बूंद वगैरह पड़ेगा तो कुछ भी नहीं होने वाला है, क्योंकि जो फोन है छोटा मोटा वाटर प्रूफ रहने वाला है। इसके बाद आते हैं सीधा कंक्लूजन पार्ट की तरफ। Poco F4 जिस प्राइस में मिल रहा है उस प्राइस में बहुत ही अच्छा सा स्मार्टफोन होने वाला है। लेकिन यार पोको ने पिछले में जितना सारा स्मार्टफोन को लॉन्च किया है सभी स्मार्टफोन के अंदर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, जैसे मदरबोर्ड का इशू, उसी के साथ साथ देखा जाए सॉफ्टवेयर का बहुत सारे बग्स और कैमरा का प्रॉब्लम, ऐसे बहुत सारा प्रॉब्लम रहने वाला है। और स्पेशल प्रॉब्लम तो रहने वाला है हीटिंग का इशू, जो स्मार्टफोन के अंदर भी आपको देखने को मिल जाएगा। ऐसे भी Poco F4 जो स्मार्टफोन है टू इयर्स वारंटी के साथ आता है, तो ये एक प्लस पॉइंट रहने वाला है इस Poco F4 का। तो मेरे हिसाब से जो फोन है जो स्पेसिफिकेशन ऑफर कर रहा है वो मस्त रहने वाला है। लेकिन भाई इन फ्यूचर में क्या होगा इसके बारे में कोई बता नहीं सकता है, क्योंकि मेरा दो दोस्त अभी भी Poco X3 Pro को यूज कर रहा है और F3 GT को यूज कर रहा है, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं मिला है हीटिंग इशू छोड़कर। देखो यार आपके केस में अलग हो सकता है, आपका मदरबोर्ड खराब हो सकता है, इसके ऊपर कोई भी गारंटी नहीं है। भाई आप सोच समझ कर डिसीजन लेना। ऐसे भी फोन जो है प्राइस के हिसाब से मस्त रहने वाला है, मस्त स्पेसिफिकेशन के साथ आ रहा है, डिस्प्ले, कैमरा, उसी के साथ बैटरी बैकअप और यहाँ पर देखा जाए प्रोसेसर जो है वो मस्त रहने वाला है। इसके आगे आपका मर्जी।
आप क्या स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो कि नहीं, आप मुझे Comment में जरूर बता सकते हो, क्योंकि सबका राय तो अलग अलग होता है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। उम्मीद करता हूँ मैंने आपका सारे डाउट क्लियर कर दिया। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक करना, उसी के साथ चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को ऑल में क्लिक कर दीजिए।